Brajesh Misra का और आप देखना शुरू कर चुके हैं the debate. बहनों भाइयों, राज्यसभा में सांसदों के निलंबन की कार्रवाई ताबड़तोड़ चल रही है। विपक्ष के वो सांसद जो हंगामा कर रहे हैं, जन सरोकार के मुद्दे उठा रहे हैं, महंगाई, जहरीली शराब से मौतें, जीएसटी और दूसरे ज़रूरी मामलों पर चर्चा की मांग करने वाले कई सांसद राज्यसभा से सस्पेंड कर दिए गए हैं पूरे एक सप्ताह के लिए। क्या सांसदों के निलंबन से बहस रुक जाएगी या फिर सत्ता पक्ष मनमानी कर रहा है या फिर ये सदस्य वाकई में सदन की मर्यादा को तार तार कर रहे हैं? क्या है पूरा प्रकरण? आज की परिचर्चा इसी विषय पर। बहनों भाइयों, राज्यसभा में इन दिनों चल रहा बवाल आप सब टेलीविजन पर देख रहे होंगे। राज्यसभा सुचारू रूप से नहीं चल पा रही है। विपक्षी दलों के सांसद लगातार सदन में ये मांग कर रहे हैं कि महंगाई पर, जीएसटी पर, अग्निवीर पर और भी तमाम ज़रूरी मुद्दों पर चर्चा होनी चाहिए, खुलकर बात होनी चाहिए और विचारों का आदान प्रदान होना चाहिए। और बहुत शोर शराबा हो रहा है। इस मकसद से हो रहा है कि सदन की कार्रवाई चल नहीं पा रही है। सदन की कार्रवाई न चल पाने से सत्ता पक्ष भी परेशान है और विपक्ष भी उद्वेलित है। और सदन जिस मकसद से आमंत्रित किया गया वो मकसद पूरा डिरेल्ड हो रहा है, यानी सदन की कार्रवाई नहीं चल पा रही। तो इसका हल क्या है? इसका वैसे तो सामान्य लोकतांत्रिक हल ये था, संसदीय परंपरा में ये था कि इन विषयों को उठाकर एक बारी चर्चा हो जाती, सत्ता पक्ष जवाब देता, विपक्ष अपनी बात रखता और चर्चा सामान्य तरीके से निकल जाती। लेकिन सत्ता पक्ष इस पर जवाब नहीं देना चाहता और चेयर यानी संसदीय पीठ इस पूरे मामले पर विरोध कर रहे सांसदों को अब सस्पेंड करने की कार्रवाई शुरू कर दी। आरोप है कि ये लोग हंगामा करते हैं, गोला फेंकते हैं, तख्तियां लेकर आते हैं जिसमें किस्म किस्म के नारे लिखे होते हैं। अब ये विरोध की बात सांसदों के निलंबन तक पहुंच गई है। तो क्या ये वाकई में इसका हल है? अगर विपक्ष के अधिकांश सांसद सस्पेंड कर दिए जाएंगे तो सदन चलाने का फिर औचित्य क्या रह जाएगा? ये महत्वपूर्ण बात है और इस पर विचार होना चाहिए। कुछ बयान सुने आप, फिर मैं इस पर चर्चा को आगे बढ़ाता हूं।
मैंने 267 का नोटिस दिया, बताइए मैंने क्या गलत किया? मैंने सरकार से मांग की कि आइए जवाब दीजिए 55 लोगों की मौत पे, मेरी बात का जवाब नहीं देते, सदन में चर्चा कराते नहीं, उठा के सस्पेंड कर दिया। तो कोई बात नहीं, सस्पेंड किया है, हमारे बाकी साथी सांसद जो हैं वो सदन में आवाज उठाएंगे।
कल जब हम लोग हाउस में आवाज़ उठाए अपने नोटिस पर कि 267 का नोटिस हम लोग दिया है और ये जो महंगाई है इस पर हम लोग को चर्चा करने दिया जाए, हाउस में अलाउ नहीं किया गया। उल्टे जो टीएमसी के सात सांसद और बाकी बारह सांसद को मिलकर करके सस्पेंड कर दिया गया।
तो आज की परिचर्चा को आगे बढ़ाते हैं। मनीष शुक्ला बीजेपी से हैं, सुनील सिंह साजन समाजवादी पार्टी से हैं, सुरेंद्र राजपूत कांग्रेस से हैं, रामेश्वर पांडे जी बहुत ही जाने माने पत्रकार हैं। थोड़ी देर में आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह जो निलंबित चल रहे हैं वो भी जुड़ेंगे और संजय बेचन जी।